So hello everyone, how are you? Myself Jitendra from Pdakoo.com. तो इस पीछे की वीडियो में हमने डिस्कस किए थे आपके साथ फिजिक्स और बायोलॉजी के सॉल्यूशन। तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं आपके mp Super 100 Exam 2023 के केमिस्ट्री के पेपर का सॉल्यूशन। एंड गाइस यार, वीडियो शुरू करने से पहले मैं यही कहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो हमारा केमिस्ट्री स्टार्ट होती है 31 नंबर क्वेश्चन से। तो 31 नंबर क्वेश्चन है हमारा, जलाने से पहले जो हमारी मैग्नीशियम रिबन को घिसा जाता है क्योंकि उस पे जो मैग्नीशियम ऑक्साइड की है वो परत जम जाती है, और उसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे गलत टिक किया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी है बेसिक मैग्नीशियम ऑक्साइड की परत है वो इसके ऊपर जम जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है आपके सामने निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया है? ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया है बिना बुझे चूने के साथ जल की अभिक्रिया और अम्ल का तनुकरण, यानी कि ऑप्शन नंबर ए फर्स्ट और सेकंड। नेक्स्ट आता है आपके सामने एक आपको रिएक्शन दी हुई है, ये रिएक्शन हमने आपको बताई थी कि ऐसी रिएक्शन आपसे पूछ सकते हैं। एम एन ओ टू आपका M N O two plus में आपका एच सी एल की रिएक्शन है एंड then हमारे सामने प्रोडक्ट क्या बनता है, M N C L two plus में एच टू ओ प्लस में सी एल टू। तो इसमें पूछा गया कि उपरोक्त में से ऑक्सीकृत पदार्थ कौन सा है, तो वो है आपका एच सी एल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, लोहे के, के चूर्ण को तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ गर्म करने पे उत्पादकों के नाम बताने हैं, तो वो होगा F E C L two plus में हाइड्रोजन गैस, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जब जिंक सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करता है तो क्या बनाता है, तो वो बनाता है गाइस सोडियम जिंकेट प्लस में hydrogen gas, option number B. Next question है आपके सामने, ब्राइन विलयन क्या होता है? ब्राइन विलयन है वो सोडियम क्लोराइड का जलीय घोल होता है, aqueous solution of sodium chloride, option number C. Next question है आपके सामने, which of the following statement is correct about an aqueous solution of an acid and of a base, यानी कि अम्ल और क्षार के जलीय विलयन के बारे में कौन सा कथन सही है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सेकंड और फोर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, जब कॉपर ऑक्साइड और तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अभिक्रिया करते हैं तो रंग प्रदर्शित होता है, वो आपका ब्लूइश ग्रीन यानी कि नीला और हरा आपका इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म प्रतिस्थापन अभिक्रिया देगा, तो वो ए जी एन ओ थ्री है आपका वो, और साथ में कॉपर मेटल है वो आपका, आपका प्रतिस्थापन अभिक्रिया देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने 40 नंबर क्वेश्चन, अधातु सहसंयोजक क्लोराइड बनाते हैं क्योंकि, क्योंकि जो होते हैं क्लोरीन होते हैं वो इलेक्ट्रॉन को साझा कर सकते हैं। They can share electrons with chlorine, यानी कि ये अपने जो दोनों बोथ है, बोथ आर शेयर इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, उभयधर्मी ऑक्साइड का उदाहरण क्या है? उभयधर्मी का है ए एल टू ओ थ्री, ठीक है, option number C. Next question आता है आपके सामने, जस्ता, लोहा, निकल, टीन, कॉपर आदि जैसे मध्यम क्रियाशील धातुओं का अपचयन बताइए। तो आपका है option number C, carbon, carbon के अपचायक के रूप में इन्हें हम जानते हैं, option number C. Next question आता है आपके सामने, एक्स और वाई के बीच अभिक्रिया से यौगिक आपका जो है वो जेड बनता है। एक्स इलेक्ट्रॉन को खो देता है, वाई इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर लेता है। तो इसमें बताना है, तो आपका जो कम गलनांक होता है वो इसका राइट आंसर है, जेड का नहीं है वो आपका। Which of the following property is not shown by Z, इनमें से कौन सा जेड की है वो नहीं है, वो option number B has low melting point. Next question आता है आपका 44 नंबर क्वेश्चन। एंड गाइज आपने अभी तक यार वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन तत्व हैं आपके सामने, एक्स वाई और जेड। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिए हुए एक्स का दो और आठ, वाई का दो और आठ और सात और जेड का दो आठ दो है। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो आपका है वाई एक अधातु है, जेड एक धातु है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आता है आपके सामने 45 नंबर क्वेश्चन, हीरे में प्रत्येक कार्बन परमाणु चार अन्य कार्बन परमाणुओं से बंध कर बनता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एक कठोर त्रिआयामी संरचना, थ्री डायमेंशनल है वो इसका आपका स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, एक साबुन के अणु में होता है, साबुन के अणु में हाइड्रोफिलिक हेड होता है, हाइड्रोफोबिक आपकी टेल होती है, ऑप्शन नंबर आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, मेंडलीव की आवर्त सारणी से मेंडलीव द्वारा भविष्यवाणी की गई इक्का एल्यूमिनियम के गुण के बाद में खोजे गए तत्वों के गुणों के समान है, तो वो है आपका गैलियम, ऑप्शन नंबर आपका है सी है, वो आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, तत्व है एक्स सूत्र एक्स सी एल टू वाला एक क्लोराइड बनाता है जो गलनाक वाला ठोस है। एक्स की सबसे अधिक संभावना आवर्त सारणी में किस समूह में होगी? वो है आपकी मैग्नीशियम में, M G, option number B. Next question आता है आपके सामने कि आवर्त सारणी के आवर्त तीन और वर्ग सत्रह के तत्वों की परमाणु संख्या क्या है? तो वो होगी आपकी सत्रह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके भूपर पट्टी में सर्वाधिक क्या पाई चीज पाई जाती है? वो है आपकी aluminium, option number B. Next question आता है आपका, निम्नलिखित में से, वैसे सिलिकॉन हो गया, उसके बाद में आपका आ, आपका एल्यूमिनियम हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आवर्त सारणी के समूह में नीचे जाने पर तत्वों के गुणों में प्रवृत्तियों के बारे में सही नहीं है? तो उसका right answer option number D, संयोजकता इलेक्ट्रॉन में वृद्धि होती है। नेक्स्ट 52 नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, फर्स्ट और फोर्थ। बीकर ए और बी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है और बीकर ए और बी ऊष्माशोषी आपका है वो है।
ठीक है, next question option number C है इसका राइट। नेक्स्ट आपका आता है 53 नंबर क्वेश्चन, अत्यधिक क्रियाशील धातु जैसे सोडियम, पोटाशियम, मैग्नीशियम आदि का निष्कासन किया जाता है, वो किया जाता है उनके गलित क्लोराइड के विद्युत अपघटन द्वारा, यानी कि electrolysis of their molten chloride या molten salt, option number A. Next question आता है आपके सामने, गैल्वेनीकरण लोहे को जंग लगाने से बचाता है, तो इसमें हम कौन सी धातु का प्रयोग करते हैं जो लोहे के ऊपर चढ़ाई जाती है, वो है आपकी जिंक। ये हमने अच्छी तरीके से आपको बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा एल्काइनो की सजातीय श्रेणी में संबंधित है, तो वो है आपका option number D, C three H four. Next question आता है मोलेरिटी, मोलेरिटी जो आपके इलेवंथ के अंदर चैप्टर था या आपके नाइन्थ के अंदर था, नाइन्थ के अंदर भी है, आपके इलेवंथ के अंदर भी है, जो कि था आपका मोलेरिटी, मोलेलिटी और नॉर्मेलिटी, ये आपने डिस्कस किए थे। आपके इंपॉर्टेंट जो लाइव सेशन हुआ था आपके जेई पेपर के पहली रात, यानी कि उससे एक दिन पहले ठीक रहा था, हमने एक लाइव सेशन रखा था, उसके अंदर ये आपका हमने डिस्कस किया था। तो मोलैरिटी का आपका जो राइट आंसर है वो option number B, mole per litre, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, मानक विलयन शब्द ऐसे विलयन के लिए उपयोग किया जाता है जिसकी, जिसकी जो हमें नॉर्मलता ज्ञात हो, आपकी मोलैरिटी ज्ञात हो, स्ट्रेंथ ज्ञात हो, यानी कि सभी चीज़ अपने को पता होनी चाहिए। Option number D is right correct option. तो एंड गाइज आपने अभी तक यार वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आई ए समूह की धातुएं समूह में इस क्रम से व्यवस्थित कीजिए। तो आपको ये व्यवस्थित करनी है, तो मैंने आपको सिर्फ यही एग्जाम्पल दिया था जिसके अंदर हमने एक एग्जाम्पल लिया था हेलिना की रब से फरियाद। तो यानी कि इस हिसाब से आपको सारा आपका है, यानी कि एच से हाइड्रोजन, ली से आपका लिथियम, एन ए से सोडियम और की से आपका पोटाशियम और आर बी से रुबिडियम, सीजियम और फिर आपका आता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका आता है निम्नलिखित अभिक्रिया आपको दी हुई है, किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो वो आपकी है प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर बी आपकी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आपको एसमेट्रिक कार्बन बताना है, तो वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। तो यहाँ से आपका जो केमिस्ट्री का पूरा पूरा पेपर सॉल्व होता है। यहाँ तक हमने सारे के सारे जो पेपर है वो, यानी कि सारा का सारा जो सेट है पेपर में, जिसके अंदर फिजिक्स, बायोलॉजी है और वो एक्स्ट्रा जो भी है, तो हमने सारे के सारे सॉल्व कर लिए हैं। एंड गाइज आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर विजिट करके आप वो वीडियो देख सकते हो। एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको WhatsApp Group का लिंक मिल रहा होगा, आप हमारे साथ WhatsApp Group पर भी ज्वाइन हो जाइए और जो भी अपडेट होगी आपके साथ जल्दी शेयर कर दी जाएगी। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।